आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं, टीचर्स डे के रूप में मनाते हैं। तो आपको बता दूँ कि जो हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति थे और उसके बाद आप देखते हैं आगे चलकर ये राष्ट्रपति भी बनते हैं। मैं डॉक्टर राधा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बात कर रहा हूं। इन्हीं के जन्मदिन को हम लोग शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेंगे, इनके बारे में जान लेंगे और आप लोग अपनी स्क्रीन पर इन्हें देख भी रहे होंगे। अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो आप देखेंगे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुमनी गांव में एक गरीब गरीब ब्राह्मण परिवार में होता है। अब आप कहेंगे तमिलनाडु देख लीजिए, देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें दक्षिण में जाएंगे तो आपको तमिलनाडु राज्य देखने को मिल जाएगा। चेन्नई इसकी राजधानी है और विधानसभा में वर्तमान में 234 सीटें हैं, लोकसभा में 39 सीटें हैं, राज्यसभा में 18 सीटें आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी यहाँ। तो याद रखिएगा, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इनके पिता का नाम सर्वपल्ली वीरास्वामी और जो एक ब्राह्मण परिवार से थे और आप देखेंगे राजस्व विभाग में काम करते थे, विद्वान थे। और इनकी माता का नाम सीताम्मा और परिवार की पूरी जिम्मेदारी इनके पिता पर थी। और आप देखेंगे इनका बचपन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का बचपन गांव में ही बीता। इनके पांच भाई और एक बहन थी और आप देखेंगे 1903 में इनका, इनकी शादी कर दी जाती है और इनकी दूर की बहन शिवा कामू के साथ विवाह होता है। विवाह के समय उनकी उम्र मात्र 16 साल की थी और इनकी जो पत्नी बनी थी उम्र की उम्र 10 साल की थी। और इनकी पत्नी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन तेलुगु भाषा में उनकी अच्छी पकड़ थी। 1908 में इन्होंने एक पुत्री को जन्म दिया था और राधाकृष्ण की पत्नी की मौत 1956 में हो गई थी। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो बचपन से ही मेधावी छात्र थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा क्रिश्चियन मिशनरी संस्था लूथरन मिशन स्कूल तिरुपति में होती है। इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए सन 1900 में वेलूर चले जाते हैं और 1904 तक शिक्षा प्राप्त करते हैं। 1902 में इन्होंने मैट्रिक स्तर की परीक्षा उत्तीर्ण की और जिसके लिए इन्होंने छात्रवृत्ति भी प्रदान की गई थी। इसके बाद 1904 में इन्होंने कला संकार संकाय परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की और इस दौरान इन्हें मनोविज्ञान, इतिहास, गणित विषय में विशेष योग्यता भी प्राप्त हुई थी। इसके बाद इन्होंने दर्शन शास्त्र में भी अपना स्नातकोत्तर पूरा किया। तो आप कहिए पढ़े लिखे भी थे।
और इनकी 1909 में अपनी स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी करके मद्रास प्रेसिडेंसी कॉलेज में दर्शन शास्त्र के अध्यापक बन जाते हैं, शिक्षक के रूप में काम करने लगते हैं। जिसके बाद सन 1916 से लेकर 1918 तक मद्रास रेजिडेंसी कॉलेज में दर्शन शास्त्र के सहायक प्राध्यापक के तौर पर भी काम करते हैं। 1918 में मैसूर यूनिवर्सिटी के द्वारा इन्हें दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर के रूप में चयनित हुए और 1921 में राधा कृष्ण को कोलकाता विश्वविद्यालय के दर्शन शास्त्र का प्राध्यापक मनोनीत किया जाता है। 1923 में राधा, डॉक्टर राधा कृष्णन की किताब भारतीय दर्शन शास्त्र प्रसाद, दर्शन शास्त्र प्रसाद प्रकाशित हुई और इस पुस्तक को सर्वश्रेष्ठ दर्शन दर्शन शास्त्र साहित्य की ख्याति मिली और डॉक्टर को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हिंदू दर्शन शास्त्र पर भाषण देने के लिए बुलाया जाता है। और जिसके बाद आप देखेंगे कि वे इंग्लैंड की मशहूर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर बन जाते हैं और 1931 में सर्वपल्ली ने आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय के कुलपति के पद का चुनाव लड़ा और वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में कुलपति बने और 1948 तक इस पद पर वो बने रहे। फिर अगर हम लोग इनकी राजनीति की बात करें तो कहते हैं इन्हें राजनीति में लाने का श्रेय पंडित जवाहरलाल नेहरू को जाता है, जो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। और जब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन अपने यूरोप और अमेरिका दौरे से पुनः भारत लौटे तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राधाकृष्णन से यह आग्रह किया कि वह विशिष्ट राजदूत के रूप में सोवियत संघ के साथ राजनयिक कार्यों को करें। जो आज आप लोग रूस देखते हैं ना, उसमें कुछ और देश शामिल थे, उसे आप लोग सोवियत संघ के नाम से जानते थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका विघटन हो गया था और जिसके लिए उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य के रूप में भी काम किया। वे अपने सरल और प्रमाणिक व्यवहार वाले व्यक्ति थे। आप देखेंगे 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक देश के उपराष्ट्रपति रहे हैं। आप सभी जानते होंगे इस बात को कि हमारे देश में एक उपराष्ट्रपति का पद होता है। किसका? उपराष्ट्रपति का पद होता है। और संविधान का अगर आप लोग पाँच पढ़े होंगे और इसमें आप लोग संविधान का अनुच्छेद तिरसठ पढ़े होंगे तो भारत के उपराष्ट्रपति की बात होती है। ठीक है, पाँच साल इनका कार्यकाल रहता है। उसके बाद आप देखेंगे उपराष्ट्रपति बनाए जाने से सभी लोग, अन्य लोग हतप्रद थे, परंतु इन्होंने अपने कार्यों से सभी ने जो सोच बना रखी थी उसे गलत साबित किया और 13 मई उन्नीस सौ बासठ को भारत के राष्ट्रपति बन जाते हैं। और आप सभी लोग जानते हैं कि संविधान का अनुच्छेद बावन भारत के राष्ट्रपति की बात करता है।
और इसका कार्यकाल भी आप देखेंगे पाँच साल का रहता है, ठीक है। अगर हम लोग इनकी उपलब्धियों की बात करें तो आप देखेंगे सर्वपल्ली राधा साहब ने, राधाकृष्णन साहब ने 1931 से 1936 तक आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय, आंध्र विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर रहे हैं। उन्होंने सन 1946 में एक भारतीय प्रतिनिधि के तौर पर यूनेस्को में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। यूनेस्को के बारे में आपको बता देता हूँ, एक एजेंसी है आप देखते हैं, और इस तरह की एजेंसियों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लेता है। 16 नवंबर 1945 में लंदन में यूनाइटेड किंगडम में इसकी स्थापना हुई थी। पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। 1936 से उन्नीस सौ बावन तक ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में प्रधान अध्यापक भी रहे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब उन्नीस सौ उनतालीस से 1948 तक काशी हिंदू विश्वविद्यालय के चांसलर भी रहे। और आप देखेंगे सन उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ बासठ तक दिल्ली विश्वविद्यालय के चांसलर रहे। इन्हें कुछ पुरस्कार भी दिए गए थे, जैसे 1931 का नाइट बैचलर सर की उपाधि जो आज़ादी के बाद इन्होंने लौटा दी थी। 1938 का fellow of the British Academy, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न। और आप सभी जानते हैं कि भारत रत्न आपका कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में ही शुरू हुआ था ये, ठीक है। और पहली बार आप देखिए सर्वपल्ली राधाकृष्णन को ही दिया गया था। सी राजा, राजा गोपाल, गोपालचारी को भी दिया गया था, सी वी रमन को भी दिया गया था, ठीक है, पहली बार। उन्नीस सौ चौवन में German of pour le merit for arts and science से भी नवाजा गया। 1961 में peace prize of the German book trade के से भी इन्हें पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ बासठ में उनका जन्मदिन आप देखेंगे कि 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत हुई। उन्नीस में ब्रिटिश ऑर्डर ऑफ मेरिट से नवाजा गया। उन्नीस सौ बासठ में साहित्य अकादमी फेलोशिप डॉक्टर राधाकृष्ण इसे पाने वाले पहले व्यक्ति थे। और 1975 में टेम्पलेटो प्राइज भी मिला मरने के बाद। उन्नीस सौ नवासी में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा उनके नाम पर एक स्कॉलरशिप की भी शुरुआत की गई। तो भारत में ही नहीं दुनिया में ख्याति प्राप्त किए हुए हैं। इनकी किताबें भी रही हैं, बुक्स भी रही हैं। भारत और चाइना, भारत और विश्व, भारत की अंतरात्मा, भारतीय संस्कृति कुछ विचार, भारतीय दर्शन एक, भारतीय दर्शन दो, गौतम बुद्ध और दस, गौतम बुद्ध जीवन और दर्शन, नवयुवकों से प्रेरणा पुरुष, स्वतंत्रता और संस्कृति, उपनिषदों का संदेश। और ये इनकी किताबों के बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। और जैसा कि आप जानते हैं कि अंतिम समय की बात होती है, यानी कि मृत्यु, यानी कि मौत, डेथ, तो आप देखेंगे 17 अप्रैल 1975 को एक गंभीर बीमारी के चलते डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का डेथ हो जाती है, इनकी मौत हो जाती है। परंतु अपने समय के महान दार्शनिक और शिक्षाविद के रूप में वे आज भी अमर हैं और उन्हीं को याद, उन्हीं को श्रद्धांजलि के रूप में आप लोग शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। और आप देखिए कि शिक्षक के महत्व को भी ये दिन बताता है। और शिक्षा के रूप में इन्होंने बहुत काम भी किया। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का शैक्षणिक जगत में अविश्वसनीय और अतुलनीय योगदान रहा है। और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हमेशा कहा करते थे कि जीवन का सबसे बड़ा उपहार एक उच्च जीवन का सामना है। वो आज हम लोग विश्व गुरु बनने की बात करते हैं ना, विश्व शक्ति बनने की बात करते हैं, विकसित देश बनने की बात करते हैं, तो इसमें याद रखिए बिना शिक्षा के ये कभी संभव नहीं हो सकता है। तो शिक्षा तो होनी चाहिए। आप किसी भी क्षेत्र में पढ़ाई लिखाई करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, आपको कम से कम फ्री में शिक्षा मिलनी चाहिए। और ऐसा कई देश आप देखिए अपने नागरिकों को उपलब्ध भी कराते हैं शिक्षा स्वास्थ्य, तो कोई नई बात नहीं होगी। और शिक्षा ही तो सब कुछ निकालेगी आगे के रास्ते। लेकिन हमारी सरकारों की बात ही अलग है, निराली है, आप सभी जानते हैं। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब की है।